नमस्ते, बुक बॉक्स में आपका स्वागत है, हमें सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे नए विडियो को प्राप्त करने के लिए घंती को दबाए अपने बाकी साथियों से अलग उसके पंख चमकीले पीले रंग के थे सब उसके पीले पंखों को बहुत पसंद करते थे हर सुबह बीबी तितली हेलो कहती और मंटो मैंटस हमेशा हात हिलाता था सैसा उदासी मकडी भी उसे देख कर खुश होती स्कूल में वो अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ खेलती लेकिन लारा दूसरे गुब्रिलों की तरह दिखना चाहती थी काश मेरे पास आपकी तरह लाल पंक होते मम्मा तुखी वो बोले तो एक दिन उसको खुश करने के लिए लारा की मा ने उसके पंक, चटक, लाल रंग कर दिये अगली सुबह स्कूल जाते समय लारा का किसी ने भी अभिवादन नहीं किया और जब वो वहां पहुँची तो किसी ने भी हेलो नहीं कहा लारा बिलकुल अकेली बैठी रही किसी ने उसके नए लाल पंक नहीं देखे जब तक मिस मिया ने उसे न पहचाना और कहा वह तुमने अपने सुन्दर पीले पंकों को रंग दिया लारा के दोस्त चकित हो गए तुम्हारे पंक विशेश हैं कितने अद्वितिय हैं कितने दुरलब लारा मिस मिया ने कहा तुम्हारे पीले पंक ही तुम्हारी पहचान है जिस तरह सिफो की चित्तियां और सैली के चिन्ध के पैर घर पहुँचकर लारा बहुत देर तक नहाई और उसने अपने पंकों को खूब रगड़ा जब तक कि उसके सुनेहरे पंक चमकीले न हो गए मैं अपने पंकों को कभी नहीं रंगूंगी उसने सोचा शायद एक या दो बार बस हल्का सा बैंगनी या कुछ सुन्दर सा पर हमेशा के लिए नहीं सिर्फ मजे के लिए सुनिये जी विडियो को पसंद करना और बातना ना भूले क्रपया नीचे अपनी टिपपणिया भी छोड़ दें क्रपया ट्राइब करें प्राइब सुन्दर आब bringt स्लाइब के लिए तकर का या उाया ल्यास पसने पिंद दो किन्हिए पर दो जुपर्द करें हुस cond Tod